हलो दोस्तों नमस्कार और स्वागत है आपके हमारे चनल श्क्राइटर क्लासेश पर और शुरू करते हैं आज की क्लास आज की क्लास में आप जिस जानते ही हैं एक क्लास क्याने की एक सेट हमने पिछली क्लास में डिसकस कर लिया था और आज हम प्रैक्टिस सेट 2 BPSC 3.0 के लिए जो कि आपके लिए टिटी लेवल के एक्जान के लिए सुटेबल होगा उसे हम कॉंटिन्यू कर रहे हैं तो स्टाट करते हैं देखते हैं पहला कोशन क्या है और आज की क्लास में यह चाह रहा हूं कि हम पहला कोशन थोड़ा सा इजी लेग चलते हैं चलिए पहला सवाल पढ़ लेते हैं पिर आगे बात करते हैं सवाल कहता है आपका कि एक बैग में 100 कार्ड हैं जिन में जिन पर एक से लेकर सौ तकी संख्या लिखी हुई है अब क्या किया गया बैग में से रैंडम ली बगार किसी पैटन के एक कार्ड निकाला जाता है तो अब प्राइकता ज्यात कीजिए किस बात की कि जो भी कार्ड निकाला गया है चैनित है उस पर क्या होना शाहिए उस पर हो नौ से विभावजित होने वाली संख्या और एक पूरवर्ग ठीक है और एक पूरवर्ग अब इस कोश्चन को यहाँ पर रखने का मोटिव क्या है एम क्या है गोल क्या है बात यह है कि आप जितने भी कोश्चन देखते हैं प्रोबिलिडी के अंदर उसमें आप से कोई ए पूरवर्ग संख्या हो लेकिन यहां पे क्या एक पहा गया है आप से दो बाते बोली गए आपको दो चीजों का ध्यान रखना है और साथ में सबसे जरूरी बात कि किस वर्ड से कनेक्ट करा गया है कहने का मतलब और लिखा है या फिर अत्वा लिखा है इसको आप या भी क elements को लेके आता है यसे कि यहाँ पर 9 से विवजित हो और Porn Sanízaya हो तो यहाँ पर अपको दो बाद ध्यान रख नहीं है एक तो यहाँ पर क्या ध्यान रख ना है कि AND लिखा हूँआ है या फिर और लिखा हूँआ है यह हम English की बात करें और अगर हिंदी की बात करें तो वहां पर और लिखा हुआ है या फिर अत्वा या फिर अत्वा जिसको आप या भी कहते हूं ठीक है अब यहीं पर सवाज जो है सही भी हो सकता है और गलत भी हो सकता है जब भी यहां पर and लिखा हुआ होता है तो जितने भी element जितने भी outcome इसके अंदर आएंगे और जितने भी outcome इसके अंदर आएंगे उन सब में जो common होगा सिर्फ उसको लिया जाएगा ठीक है लेकिन अगर और लिठा हुआ है तो जितने भी outcome इसके अंदर आने वाले हैं और जितने वी outcome इसके अंदर आने वाले हैं वो सारे ही लिए जाएगा अभी मैं क्या क्या रहा हूं थोड़ी दिवार किलिए नहीं हो रही होगी पहले ज़रा इसकोषिम के अंदर इसे apply करते हैं ठीक है देखिए अगर एक से लेके 100 तक की संख्याएं हैं ठीक है और 9 से डिवाइड होने वाले नंबर्स चाहिए तो हमें कॉन को से नंबर्स चाहिए बेटा एक तो हमें चाहिए 9 दूसरा चाहिए 18 27 36 45 54 63 72 81 90 और 99 कुल मिलाती है ग्यारा नंबर मेरे पास होंगे लेकिन अगर पूर वक्ती बात करी जाए तो एक तो एक होगा एक चार होगा नौ होगा 16 होगा 25 होगा 36 हो जाएगा फिर 49 64 81 और 100 ठीक है अब फिर से बात करते हैं एंड या फिर कहा जाए और की जब एंड या और कहा जाएगा अब इन दोनों में से सिर्फ वही आउटकम लोगे जो दोनों में हैं ठीक है कहने का मतलब एक तो आप देखो यहां पर ध्यान से 36 जो की दोनों में हैं ठीक है दूसरा आप यहां पर दिखेंगे 81 ये भी दोनों में है ठीक है और एक 9 ये भी दोनों में है हम ये तीन नंबर जो है वो तीनों लेंगे एक तो हमने 9 लिया एक हमने 36 लिया और एक हमने 81 लिया ये कब लिया जब उसने and कहा हो या फिर अगर हम हम लिए में कहें तो और कहा ठीक है बट अगर वो अज़व शब्ड यूज करता कि या तो 9 से डिवैड होने वाले हो या फिर पूरबर्ग हो तो हमें ये सारे के सारे लेने पड़ेंगे और ये भी सारे के सारे लेने ठीक है और यहाँ पर एक बात और जहाल यह रखनी पड़ेगी कि repeat नहीं करना है अब इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब यह हुआ counting करने शुरू करते हैं देखो एक आप नंबर यह लोगे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा यह तो हो गए पंदरा नंबर जो अलग-अलग थे इसके अवा हमने यहाँ पर जो यह तीन नंबर पहले निकाल के रखे थे वो इसमें एड हो जाएंगे, आप 6 नहीं जोडोगे, 6 मैं क्यों कह रहा हूँ, तो कि 3 यहाँ पर है, 3 यहाँ पर है, लेकिन वो सेम नंबर से, तो इसको आप नहीं लोगे तो कुल मिलाकर, अगर और वाला केस आएगा, तो इसमें 18 नंबर आएगे ठीक है, तो अगर यहाँ पर निकालनी है probability, तो मैं कहूंगा, भई, probability निकालने के लिए आपको करना है, 3 अपॉन में 100, तो आंसर क्या जाएगा, 0.03, पर अगर इस केस में निकाली जाएगी probability, तो 18 अपॉन में 100 अगर जाएगी, तो आंसर हो जाएगा, 0.18, हमारे सवाल में इसको पूछा गया था, तो मेरा आंसर है, 0.03, मेरा आंसर क्या है, 0.03, ठीक है, सही नगरा कोशन, चलिए, एक कोशन और लेते हैं ऐसा, फिर आगे बात करेंगे, यह देखिए, ठीक है, अब इस कोशन में भी सुलड़ी सी जी बात करते हैं, तो उकोशन यह कह रहा है, इसरतों में, फैमिली के अंदर थीन बच्चे है, ठीक है, तो अब यह बताये, की एड़ त्लिस्ट, एक बच्चा हो, कम से कम एक लड़का हो, इसकी प्राइक्ता, इसकी प्रविल्टी क्या होगी, ठीक है, कम से क हम एक लड़ता हो अब सबस्क्राइब किया दिया है कि अगर हम तीन बच्चों की बात कर रहे हैं तो टोटल आउटकम कितने होंगे क्या क्या हो सकता है ये कैसे मालूम पड़ेगा तो हमेशा द्यान रखेंगे जब भी हम बात करते हैं चिल्डर्न की बच्चों की तो दो ही ऑप्शन्स होते हैं या तो गर्ल होगी या बॉय हो जब भी ऐसा हो और फ्री चिल्डर्न कह रखे हो तो आपको टोटल आउटकम बनाने हैं वो कैसे बनाने है तो यहां पर आप क्या करो पहले चार बार जी लिखना है और दो बार बार दिलैखना है अगेन दो बार G लिखना है और दो बार B लिखना है और उसके बाद में एक बार G एक बार B आने कि Girl, Boy, Girl, Boy, Girl और Boy कुल मिला कर हमारे पास आठ आउटकम हो जाएंगे इसके अलावा कोई भी condition possible नहीं है यानि कि ऐसा हो सकता है कि किसी family में तीनों ही लड़किया हो ठीक है या फिर ऐसा हो सकता है किसी family में पहली दो लड़किया हो और फिर तीसरा जो है वो लड़का हो इस तरह से मेरे पास यह आठ आउटकम है ठीक है अब आते हैं जो हमसे पू हो तो इसका मतलब यह भी होता है कि एक से अधिक भी हो सकते हैं तो अब एक से अधिक अगर हो सकते हैं तो कितने हो सकते हैं वही एक से अधिक दो हो सकता है या फिर तीन हो सकते हैं इससे ओपर हम नहीं जाएंगे तो कम से कम एक का मतलब क्या हुआ हुआ कम से कम एक मतलब यह हुआ कि एक लड़का भी हो सकता है दो लड़के भी हो सकते हैं और तीन लड़के भी हो सकते हैं हमें ये तीनों ही केस कंसीडर करने पड़ेंगे हमें ये तीनों ही केस कंसीडर करने पड़ेंगे सबसे पहले बात करते हैं उन केसिस की जहां पर सिर्फ एक लड़का हो तो ठीक है दो केस हो गए और एक ये वाला केस है जहां पर एक लड़का है ठीक है बेटा अच्छा अब दूसरा जहां पर दो लड़के हूं ठीक है दो लड़कों की बात करी जाए तो इस केस में दो लड़के हैं ठीक है इस केस में दो लड़के हैं और इस केस में दो लड़के ह अब तिसलिए की बात करीजा है, जहाँ पर 3 लडगे हूं, ठीक है? तो सिर्फ और सिर्फ यहीं पर आपको 3 लडगे दिखाई पड़े गए. तो तीन आउटकम हमने यहां पर काउंट करें, तीन आउटकम यहां पर काउंट करें, एक आउटकम यहां पर काम किया, कुल मिलाके मेरे पास आउटकम कितने होगा, साथ होगा, ठीक है, अगर साथ मेरे पास, कुल आउटकम आ चुके हैं, और टोडल थे आठ, तो जो जान रखेंगे अब अगर आपने प्रोबिल्टी पहले से पड़ी हुई है तो आपको इसे देखकर क्या जाता है इसे देखकर याद आता है कौई ठीक है सिक्का जब सिक्के को तीन बार उच्छालते हो तो ऐसे ही आउटकम बनते हैं बस हम वहां पर हैड और टेल यूज करत है ना सबने हां पर देखा तो हम बच्छों की बात कर रहे हैं तो girl या boy हो सकते हैं human की बात करी जाये तो male या female हो सकते हैं तो सुर्फफ दो ही आउटकम है और दोनों के probability क्या है बराबर है तो हम coin वाला case ही यूज करते हैं फिर चाहे एक coin हो चाहें दो coin हो चाहें 3 coin हो and so more तो हम अगला सवाल जो ले रहे हैं वह यह लेए चलिए चलिए अच्छा कोश्चन है बहुत बढ़ी है ठीक है थोड़ा वक्त लेगा और बहुत कुछ सिखा कर जाएगा तो थोड़ा ध्यान से देखें देखिए आपको सवाल क्या दिया गया है आप से कोशन कहा गया कि एक समीकरन है अंडरूट 3 कोट स्क्वार थेटा माइनस 4 कोट थेटा प्लस अंडरूट 3 इक्वल टू जी अब कोश्चन को देखिए के साथ ये लग रहा है और एक बहुत नौमल सी बात है कि आप लोग सभी यही कहेंगे कि सर्ट कोश्चन जो है वो ट्रिग्नोमेट्री से ठीक है मैं भी क्योंगा है वे जाब बिलकुत है बात कह रहे हां लेकिन अभी हम हम इस में ट्रिग्नोमेंट्री नहीं लाङने वाले हों क्यूं अभी दिखाता हूं ऐसा क्यूं कह रहा हूं तू ऐसा करते हैं एक चोटा सा काम के přेवाम को लेट करते हैं कि जो कोट ठीटा है न बेटा वह x जो कौट ठीटा है वह x तो यह सवाल क्या बन जाता है जाना ध्यान से देखेंगे इस बात को ठीक है यह सवाल बन जाता है अंडरूट 3 x स्क्वार माइनस 4x प्लस अंडरूट 3 अब मुझे बताओ क्या यह कोश्चन ट्रगो के अंदर है अब यह कोश्चन ट्रगो का नहीं है अब यह कहां आ गया अब यह आ गया आपका द्विगातिय समीक्रण याने की क्वाड्राटिक एक्वेशन के दर ठीक है चलिए आगे बात करते हैं अगर ऐसा है तो इसको सॉल्व करना शुरू करते हैं इस सॉल्व कैसे करते हैं भाई सीरीसी बात है कि इसको इससे मल्डिप्लाय करो तो क्या आएगा तीन यानि की मल्डिप्लाय करके 3 आना चाहिए और करके ठीक है और प्लस करके चार आना चाहिए तो ऐसे फेक्टर क्या हो सकते हैं हमारे पास मैं यह गरा यहां से मिटा दूँ अंडरूट 3 3 x square minus 3x minus x plus root 3 ठीक है तीन और एक को जोड़ेंगे तो 4 आएगा multiply करेंगे तो 3 ठीक है चलिए फटा फटा सा common निकाल लेते हैं इससे ज्यादा timecraft करने जूरूद नहीं है यह सब आपको आता ही है यहां से minus का 1 common आ जाएगा एकोल सु 0 तो कुल मिलाके x minus under root 3 और under root 3 x minus 1 यह मेरे पास दो factor बन जाते हैं अगर इन दो factor को आगे solve किया जाए तो हम यहां से 2 x की value find कर सकते हैं एक तो आ जाएगा कि x minus root 3 अगर 0 है तो x की value है under root 3 और अगर under root 3 x minus 1 जो है वो 0 है तो x की value आ जाएगी 1 upon में under root 3 बट क्या हमारा सवाल पूरा solve हो गया नहीं अब यह पूरा solve नहीं हुआ है अब क्या हुआ इस से मुझे यह मालूम पड़ा कि cot theta की value अंडरूर 3 हो सकती है या फिर cot theta की value 1 upon अंडरूर 3 हो सकती है ठीक है बर मुझे यह काम जो होगा वो सिर्फ और सिर्फ इस वाली value के लिए होगा इस वाली value के लिए होगा तो हमने ऐसा किया कि cot की value यहां put कर दी और यह है अंडरूर 3 का square यहां पर टाइन का रेसी प्रोकल होता है उल्टा होता है तो यहां पर टाइन के वादले क्या पूट कर दूं अंडरूर 3 और उसका square इस बात को ध्यान रख लेंगे मैं कहीं पर लिख कर यहां पर दे देता हूं कि जो cot theta होता है वो 1 upon tan theta होता है यानि कि यो tan theta की value हो जाएगी वो हो जाएगी 1 upon cot theta यानि कि 1 upon अंडरूर 3 इसको solve कर देते हैं तो 1 upon में 3 plus 3 आप calcium लेंगे तो answer आएगा 10 upon 3 तो यह मेरा answer यहां पर दिखाई पढ़ रहा है ठीक है लेकिन अब क्या है यहां पर तो एक और value है क्या इस value सो की फरक पढ़ने वाला है इस चीज़ को हमें check out करना पड़ेगा ठीक है तो यह भी check कर लेते हैं एक बार तो फिर से यह चीज़ यहां पर copy करी जाए तो मेरे पास क्या put करना है मुझको मुझको चाहिए tan square theta और मुझे चाहिए quart square theta अब tan की cot की value क्या है 1 upon under root 3 और tan जो होता है cot का उल्टा होता है तो यहां पर सिर्फ root थी तो आप देखेंगे कि दोनों से ही same value आ रहे हैं ठीक है तो यही है हमारा final answer ठीक है बाइक चलो अगला सवाल लेते हैं यह question लेते हैं एक अच्छा बढ़िया question है बहुत की इसको द्यान से देखिएगा पढ़ते हैं內रा पहले question क्या हुआ कि विजय के पास कुछ केले थे उसके क्या है उन्हें दो लॉट ए और बी में उसने बाट लिया उसके बाद उसने पहले लॉट को तीन केले के लिए दो रुपए की दर से यानि की दो रुपए के तीन केले इस हिसाब से बेचा और दूसरे लॉट में एक केले को एक रुपए के हिसाब से बेचा ऐसा करने से उसने कमाए करीम चा प्रति केले के हिसाब से बेचता है और बी वाले लॉट को पांच केले चार रुपए के हिसाब से बेच देता है जब वह ऐसा करता है तो उसे प्राप्त होते हैं 460 रुपए तो अब आप ये बताईए कि दोनों लॉट A और B को मिलाकर कुल कितने उसके पास केले थे ठीक है अब सबसे पहली चीज़ अगर आप यहाँ पर समझ पाए हैं पगड़ पाए हैं तो वो यह होनी चाहिए कि सवाल है किस टॉपिक से तो यह सवाल जो है वो है linear equation in two variable या फिर राखिये समिकरण कौन से दो चरवाले ठीक है अच्छा अगर इतनी बास में आ गई है तो आप यह बात भी समझ सकते हैं कि हम यहाँ पर दो चीज़ें चाहिए तो हमने माना कि भाई जो A lot है उसमें X के लिए हैं और जो B lot है उसमें Y के लिए है ठीक है अब देखो फिर से ऊसने तीन केले 2 रुप्या है तो कितने गूर्प हो जाएंगे एक गूरूपय का है टू से मंढ़ peng speaking और था है ठीक हृष फिर ना क्तिसे से कितने क्माता है चारसुर्य कमाता है तो अपनी एक्ध्विश्न क्या बन जाती है हृँ 2x upon me 3 plus y is equals to 400 ठीक है या फिर पूरी ही equation को हम क्या करते हैं पूरी ही equation को हम 3 से पुड़ा कर देते हैं ठीक है ऐसा करने से क्या होगा सर ऐसा करने से जो यह आपको बटे में दिखाई पड़ रहा है यह दिखाई नहीं पड़ेगा और आपको equation कुछ आसान लगेगी ठीक है चलिए तो यह हो गई मेरी पहली equation अब आगे बढ़ते हैं अब अगली condition को अगर पढ़ा जाए तो यह कहता है कि next बार उसने पहले लॉट को एक के हिसाब से ही बेच गया यानि कि 1 multiplied by x एक केला एक रुपे गा अब इसाब पांच जाएगा अब इससे किस से मल्डिप्लाइ कर दूँ पांच से मल्डिप्लाइ कर देता हूं तो 5x plus 4y इसे 5 से मल्डिप्लाइ करूँगा तो मेरे पास आ जाएगा तो यह मेरे पास दंजाना चाहिए तो यह हो गई मेरी दूसरी त्यार हो गई है यहां से आगे आप लोग क्या करते हैं आप लोग X और Y निकालते हैं जिसके करने पर इसी तरीका प्रास में हैं या तो आप आप X की वहल निकालके तो Y में पूट कर देते हैं और असर निकाल लेते हैं या फिर आप क्या करते हैं एलिमैशन का तरीका इसमाल करते हैं उससे असर निकालते हैं बट इस सवाल में ऐसा कुछ भी करनी जूरistling है ऐसा मैं क्यों कह रहा हू हूँ बस दो मिन दीजिए पहली क क्या है 2x plus 3y equal to 1200, दूसरी क्या है 5x plus 4y is equal to 2300, अगर इनको जोड दिया जाए तो 7x plus 7y equals to 3500, पूरे समिकरोन को साथ से भाग कर दीजिए, तो 7x upon 7, 7y upon 7 equal to 3500 upon 7, तो यह क्या हो जाएगा, 77 कट जाएगा, यहां बचेगा 500, कहने का मतलब x plus y कितना आ रहा है, 500 आ रहा है, याने कुल के लोग संख्या कितनी हो गई, कुल संख्या हो गई 500, ठीक है, कुल के लोग जो है, वो 500 है, और यहां पर हमने कोई भी x यह यह फा ठीक है, हम सफ इतनी बात बोली वे थी, कुल जो केले हैं, वो कितने होंगे, जो कि हमें बस इतना ही काम करने से मिल गई, ठीक है ना, चलिए, एक सवाल यह लेते हैं, ठीक है, पॉशन, फिरसे टुर का ही है, और देखते हैं कि इसकी अप्रोच क्या है, पॉशन कहता है कि यदि रूट 3 10 x, जो है, वो 3 sin x के बराबर है, तो आप यह बताइए, कि cos square x minus sin square x, या फिर कहा जाए, sin square x minus cos square x, कितना होगा, तो देखो, ऐसे पॉशन में क्या है, जो भी हमें यह relation दिया होता है, यही हमारे लिए सब कुछ है, हम जो भी answer निकालने वाले हैं, derive करने वाले हैं, वो इसी relation से ही करेंगे, कैसे करेंगे, ज़रा इसको लिखते हैं, और फिर आगे बात करते हैं, तो मेरा relation यह कहता है, बेटा, कि जो अंडरूट 3, 10 x है, वो 3 sin x के बराबर है, फिक है, यह बात तो आप स 10 को लिखते हैं, sin x upon में cos x, और यहां पर रूट 3 को पी के नीचे भेज कर sin x को ऐसा ही रख देते हैं, अब क्या करा जाएगा, अब sin से sin कर दे जाएगा, यह रूट 3 अब 3 काटेगा, तो रूट 3 बच जाएगा, ठीक है, तो अब क्या बचा, 1 upon में cos x is equals to under root 3, ठीक है, या फिर, cos x is equals to 1 upon में under root 3, ठीक है, हाँ तक की बात है, cos x निकल गया, अब जो हमें find करना है, उसकी बात करी जाए, तो मुझे find out करना है, कि sin square x minus cos square x, इसका जो है, जवाब क्या होगा, ठीक है, तो देखो, दो रास्ते हैं, दो रास्ते कैसे हैं, एक रास्ता है, जहाँ पर हम वो सवाल, जो solve करने वाले हैं, उसे 10th में पढ़े लिए, जो आपने पढ़े हुए formula थे, उसे solve करेंगे, ठीक है, वो कैसे हैं, देखो, अगर आपको cos पता है, तो आप sign निकाल सकते हो, अब ये होगा कैसे, बहुत आसा cos जो होता है, वो होता है, base upon hypoten, ठीक है, एक triangle बना लीजिए, यहाँ पर 90 degree है, ठीक है, और यहाँ पर मैं angle x ले लेता हूँ, तो base हो गया 1, और ये हो गया root 3, तो जो ये lump है, यानि कि perpendicular है, वो कैसे निकलेगा, वो निकल जाएगा, कैसे under root 3 का square, minus 1 करके, यानि कि 3 minus 1, तो कि इतना आ गया, 2, ठीक है, अच्छा, तो मेरे पास में यहाँ पर perpendicular आ गया, अब मुझे क्या चाहिए, मुझे चाहिए, साइन, तो साइन क्या होता है, मेटा, साइन होता है, साइन x होता है, perpendicular upon में, hypotenuse, अब perpendicular तो हमने अभी find ही किया था, कितना find ही किया, 2, तो हमने यहाँ put क साइन के बदले हमने लिख दिया, कुछ ऐसा, और cost के बदले हम पहले ही निकाल चुके है, ठीक है, इसको solve गड़ देते है, 4 upon में 3, minus 1 upon में 3, यहाँ पर मेरे पास, जो जवाब आ जाएगा, वो आ जाएगा, 4 minus 1 upon में 3, तो answer है, एक, ठीक है, और यह answer तो कहीं भी नहीं लि अच्छा, यहाँ चोट सी गलती हो गए बेटा, कि हमने जब यह लंब निकाला, तो हमने यहाँ पर route नहीं लगाए, तो यह क्या होगा, जो हमारे पास, इवर इसको दुबारा देख लेते हैं, जो हमने यहाँ पर perpendicular निकाला, उसका तरीका क्या हो रहा चाहिए था, कि under root h का स्क्वाइर, माइनस b का स्क्वाइर, तो जो यह अंडरूट है, यह लगाना जो है, वो थोड़ा सा दिमाग से निकल गया, तो कुल मिलाके, अंडरूट 3 माइनस 1, याने की अंडरूट 2, तो यहाँ पर आप अंडरूट 2 लगा लीजिए, तो यहाँ पर भी अंडरूट लग जाएगा, ठीक है, और यहाँ पर भी अंडरूट लग जाएगा, इसको फिर हम दुबारा स्वाइर कर देते हैं, तो जब अंडरूट 2 का स्क्वार होगा टू पच्छेगा अप्वाउन में 3 माइनस 1 अप्वाउन में 3 तो जवाब आ जाएगा 1 तो ए सही ऑप्शन है अब यह जो कुशन था हमने किस तरीके से किया हमने ट्रेंगल को यूज करके किया हमने 10th का मेथड यूज किया है बट इसी कोश्चन को हम एक और तरीके से भी कर सकते हैं आपको दिखा देता हूँ बता देता हूँ आपको याद रहे तो बहुत ची बात है सुनिये एक फ़र्म्मला होता है हमारे पास जहां हम कहते हैं कि जो cos square x minus sin square x होता है वो cos 2x के बराबर होता है ठीक है वो cos 2x के बराबर होता है अब आप अपना सवाल देती है आप से कुछ ऐसा ही पूछ रहता है ठीक है but sin जो है वो आगे पीछे है ठीक है तो अगर मैं यहां से minus common निकाल लूँ तो यह बन जाएगा sin square x minus cos square x और यही मुझे निकालना है ठीक है यही मुझे find out करना है तो अगर देखा जाए तो actually मुझे find out क्या करता है यहां minus लगा के cos 2x और यह वाली वाली ठीक है तो यही चीज तो लिखी है बस minus यहां shift किया है ठीक है अब आपका वाल जो दिहान रखनी है वो यह है कि cos 2x का formula cos की form में होता है cos 2x का formula cos x की form में होता है और वो होता है 2 cos square x minus 1 तो आपका यह जवाब सिर्फ किस से निकलाएगा सिर्फ cos पुट करने से निकलाएगा वहां हमें sign भी निकलना पड़ा अगर आप कोई formula याद है तो आप सिर्य सिदे कह सकते हो कि अगर cos पता है यानिकि 2 in 2 में 1 upon 3 minus 1 यानिकि 2 upon 3 minus 1 तो answer कितना आ रहा है LCM लोगे ठीक है तो आपका answer यहां से आएगा 2 minus 3 upon 3 यानिकि minus 1 upon 3 अब हमारे पास क्या था negative था तो negative जब यहां से यहां तक asset continue होकर आएगा तो इससे क्या बना देगा plus 1 तो अगर आपको यह formula याद है तो आपको यह value सिधा put करनी है और सिधा answer निकालना है ठीक है और बस इतना ही काम करना पड़ेगा उसमें फिर इतनी सीज़े हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है यह निकालने की जरूरत नहीं है सिर्फ इतना ही step बनता है ठीक है ना यह करना पड़ेगा ना यह करना पड़ेगा ठीक है तो मैंने इसलिए आपको यह question जो है वो दो तरह से करके दिखा दिया अगर आपसे formula यह याद हो जाता है या आपको पहले से ही याद है तो well and good बहुत अच्छी बात है ठीक है बड़ अगर नहीं है और आपको लगता है कि formula याद नहीं रहेगा तो यह जो मैंने तरीका पहले करके दिखाया यह evergreen है ठीक है तो कि वो triangle पता है क्या होता है ठीक है perpendicular क्या है पता है क्या होता है base और hyperdonis तो आपके यह तरीका भी अराम से यूज़ कर सकते है चलिए आगे बढ़ते है ठीक है सवाल लेते हैं सवाल लेते हैं यह वाला ठीक है देखें मैं चाहता हूँ कि ऐसे questions कराए जाए जो आपके concept पर based हूँ ठीक है और ऐसा concept जिस पर सिफ एक सवाल नहीं आ सकता कई तरह के सवाल बन सकते है इससे क्या होगा आप एक सवाल सीखके जाएंगे लेकिन आपके सामने ऐसे आने वाले कई सवाल जो कि इस पर based होंगे उनको भी करके आएंगे ठीक है तो जरा इस question की तरफ देखते है देखने बड़ा अच्छा लग रहा है ऐसे सवाल को देखकर प्रोड़ी सी परिशानी इदम से पैदा हो जाती है तो कि सब नंबर तो लिखे नहीं है बतानी क्या N और A लिखके दिया हुआ है सवाल कहता है कि यदि पी की पावर N को A गुड़ा 5 की पावर N की तरह से लिख सकते है तो आप ये बताइए कि पी की पावर N के 21 स्थान पर 0 आने के लिए A का मान क्या होना चाहिए पी की पावर N के 21 स्थान पर 0 आने के लिए A का मान क्या होना चाहिए ठीक है तो हमने यहां पर क्या किया है, P को तोड़कर लिखा है, A गुड़ा 5, अब A के दिखाँ पर क्या हो, कि आपको एकाई के स्थान पर 0 मिल गा है, ठीक है, तो बहुत छोटा से पॉंसेप्ट है हमारे पास, देखो अगर मैं 10 लिखता हूं, तो एकाई के स्थान पर 0 है, ठीक ह अगर मैं 110 लिखता हूं, तो एकाई के स्थान पर 0 है, तो मैंसे कैसे लिखता हूं, 11 गुड़ा 2 गुड़ा 5, अगर मैं लिख दू 1, 2, 3 और 0, तो मैं पूरा स्थान ना करूं, और सिर्व इसको इस तरह से लिखके ये कह दूं, कि अभी भी मैं इसको 2 गुड़ा 5 के रू ठीक है, तो भी आपको इकाई के स्थान पर 0 मिल जाएगा, और भी बहुत एकसम्बल दे सकता हूं, लेकिन यहां पर जरा अपनी जो बात कहने चाह रहे हैं, उसे पकड़ते हैं, बात यह है कि अगर किसी भी संख्या के इकाई के स्थान पर 0 आता है, तो उसके जो भी गु तो एकी वैल्यू दो हो सकती है, फिक है, अब एक वाज़ा चीज देखते है, क्या एकी वैल्यू चार हो सकती है, प्योंकि जो मैं चार को पांच से मुल्टिप्लाए करूंगा, तो भी तो एकाई के स्थान पर 0 आएगा, तो क्या सर एकी वैल्यू 6 हो सकती है, तो क्या सर पर तो क्या शर 8 हो सकती है? तो हाँ, बिल्कुल हो सकती है. तो क्या 9 भी हो सकती है? नो नहीं हो सकती, 9 तो आपको 5 दे देगा. तो कैसे numbers पर 0 आ रहा है? सिर्फ कौहन से number? समसंख्याओं पर. सिर्फ even number पर 0 आ रहा है. तो हमारा answer है B. ठीक है? हमारा answer है B क्योंकि कोई भी वास्तिक संख्या नहीं इसमें तो भाई 9 भी आएगा 9 तो को 0 नहीं दे रहा इन में से कोई नहीं इसको छोड़ देते हैं जरा विशन संख्या है बिल्कुल नहीं इसी बात पर ये बात भी clear हो जाती है कि सिर्फ और सिर्फ even number ही है ऐसे सिर्फ संख्या ही है ऐसी जहां पर आपको इकाई के स्थान पर unit place पर 0 मिलेगा ठीक है चलिए आगे बढ़ते चलिए इस सवाल को देखते है ठीक है इस सवाल को देखते है सवाल क्या कह रहा है सवाल कहता है कि दो रेखाएं है एक है 2x प्लस 4 और दूसरी है x माइनस 5 बेड़ा यहां पर एक माइनस ठीक है दो रेखाएं है अब मैं यहां पर लिखते दिखा देता हूँ थोड़ा सा मिस्प्रिंट है इसके अंदर एक रेखा है 2x प्लस 4 इक्वल टू 0 और एक है x माइनस 5 इक्वल टू 0 सवाल यह पुछा गया है कि इन दोनों के बीच में दूरी कितनी है इन दोनों रेखाओं के बीच में दूरी कितनी है ठीक है तो दो छोड़े चोड़े काम कर लें पहने ज़रा फिर आगे बात करते हैं तो अगर इस वाली देखा की बात की जाए तो मैं लिख सकता हूँ कि जो 2x है वो माइनस 4 के बराबर है और जो x की वैल्यू है वो माइनस 2 ठीक है और अगर इस की बात करी जाए दूसी देखा की बात करी जाए तो दूसी देखा हमारी जो है वो यह कहती है एक्स माइनस 5 बराबर 0 है तो x का मान कितना है 5 ठीक है अब चाहें तो आसर ही से निकाल सकते हैं आंसर कैसे निकले आएगा यहां से यहां तक कि दूरी काउंट करनी है माइनस 2 से पाँच तक सी दूरी काउंट करनी है तोही माइनस 2, 1 माइनस 1 0,1 colleagues 2,3lerini 4,5 ही ठीक है तो हो कितनी दूरी हो जाएगी 5 वहाँ और 2 यहाँ कुल मिलाके दूरी हो जाती है 7 तो देखो यह रहा अंसर लेकिन फिर सवाल तो यह उड़ता है कि सर यह करा क्यों कि सर यह करा क्यों तो यह करा क्यों इसका जवाब है आपके graph के अब देखो अगर मैं यहाँ पर लिखूँ यहाँ 1 है यहाँ पर 2 है यहाँ 3 है 4 5 और 6 पर इतने सरी काम चल जाएगा ठीक है फिर यहाँ पर minus 1 है यहाँ minus 2 है और यहाँ minus 3 है जब मुझे यह वाली line बनानी है x equal to minus 2 तो वो बेटा कहां बनेगी तो वो line जो है वो बनेगी यहाँ पर ठीक है यह कौन सी line है यह है x equal to minus 2 और अगर x equal to 5 बनानी है तो बेटा यह बनेगी इधर ठीक है x equal to 5 अब यह कितनी दोरी है 1, 2, 3, 4, 5 और 6 अच्छा ठीक minus 2 minus 5 1, 2, 3 क्योंकि यहाँ पर 0 भी है न तो फिर से दिखाता हूँ अब देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 तो 7 अच्छा ठीक है बासोंज में आ रही है बहतर रहेगी अच्छी रहेगी अच्छे समझ में आएगी तो मज़ा भी आएगा ठीक है चलिए ऐसा ही एक बढ़िया सवाल और लेते हैं चलिए जरा बात करते हैं इस सवाल की कोशन जो है वो है आपका कॉडियर्स मैट्रीज है यानि की जो आपका चैप्टर है जयामितिय निदेशांग्थ वहाँ से कोशन का कहा रहा है उस बिंदू के निदेशांग्थ क्या होगे जो बिंदू माइनस 3,5 का एक्स अक्ष पर प्रतिविम्ब होगा ठीक है अब हम यहाँ पर इमेज की बात करने वाले हैं ठीक है तो देखो पहले ज़रा बना लेते हैं यह अपना ग्राफ हो गया ठीक है माइनस 3 और 5 एक्स माइनस 3 है और वाइफ 5 है माल लेते हैं कहीं यहाँ पर आता है ठीक है एक्स माइनस 3 और 5 ठीक है यहां तक की बात कहीं यहाँ पर आता है है एक माइनस 3 और 5 यह हमारा बिंदू हो गया और इसके देशांक है माइनस 3 और 5 अब इस बिंदू का इस बिंदू का प्रतिश्विय्म निकालना है लेकिन किस्में अब यही बात जहां देने की रहेगी कि किस्में निकालना है भई निकालना है x अक्ष में याने कि हमें x एक्स में इसका प्रतिविम में निकालना है ठीक है तो इसका प्रतिविम x में होगा तो कहीं यहां बनेगा ठीक है तो आपको यह बात हमेशा याद रहनी चाहिए कि जितनी दूरी यह dotted line की होगी उपर उतनी ही दूरी dotted line की नीचे भी होनी चाहिए तो ये दूरी कितनी है? देखो यहाँ पर x का मान है minus 3 और यहाँ पर y का मान है 5 तो ये दूरी कितनी हो गई? मैं इसको highlight कर देता हूँ एक बार तो ये दूरी कितनी हो गई? भई ये हो गई 5 तो ये भी कितनी होनी चाहिए तो भाई ये दूरी भी होनी चाहिए पाँच ठीक है ये दूरी भी पाँच होनी चाहिए अच्छा तो फिर ये वाला पॉइंट क्या बनता है भाई यहाँ पर जो y की वैल्यू है वो आ गई 5 लेकिन कैसी उपर प्लस है तो नीचे माइनस लेकिन x का मांद तो उतना ही है जितना पहले था इसमें कोई बदलाक नहीं हुआ पहले भी ये तीन ही था और अब ये तीन ही है तो ये कितना रजाएगा ये रजाएगा माइनस 3 ठीक है तो मेरा आंसर क्या हो गया जो प्रतिविम्यू है वो माइनस 3 कौमा माइनस 5 पर बनेगा तो मेरा आंसर है c ठीक है सीधा ग्राफ से इसको सॉल्व कर सकते हैं और इसमें कुछ नहीं कर ठीक है ना कि अच्छा चलिए आगे बढ़ते हैं कि हमारा अगला सवाल क्या कहता है नेक्स्ट कुश्चन मैं सोच रहा हूँ कि यह लिया जाए ठीक है कि बहुत देर से हम कुश्चन जो है वो करे जा रहे हैं अब यह सवाल थोड़ा सा अलग है ठीक है पहले रहा पड़ लेता है कि सवाल कह क्या आठीक है कि बिजली यह खंबा है ठीक है और इस पर 6 मिटर क उचाई पर एक बल्ब लगा हुआ है अगर डेड़ मीटर लंबी महिला की परच्छाई तीन मीटर हो तो खंबेड से महिला की दूरी ग्याद कीजिए यह तो अजीब बात हो गई देखो यह हो गया हमारा खंबा पूल चीक है और यह जो है पूल वो हम सिक्स मीटर ले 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 अब इसी कहीं लाइन में एकदम कोई महिला खड़ी होई है ठीक है और इनकी जो लंबाई है वो 1.5 है माल लेते हैं जैसा की कोशन में कहा गया कि जो 1.5 मीटर की जो महिला है यह 3 मीटर की परच्छाई बनाती है तो यहां से लेकर यहां तक की दूरी कितनी होई है तीन मीटर चीक है तो आप यह बताईए कि यह महिला पोल से कितनी दूर है यानि कि मुझे एक्स निकाल दूर है ठीक है अब छोड़े से काम और करना है यहां से लाइन को लेकर आना है और इसको ऐसे करके इसको जोड़ देना है ठीक है अब बताईए कि हो क्या लाइए सवाल जो है वो किस चैप्टर से है ठीक है अगर आपको लगता है कि यह उचाई और दूरी से है तो ऐसा नहीं है ठीक है यह सवाल जो है वो है त्रिबुच जहां पर हम समरूपता पढ़ते हैं ठीक है जहां पर हम समरूपता पढ़ते हैं मैं चीज दिखाता हूँ एक ट् एंगल है P Q C ये दोनों त्रिबुज क्या होंगे फिर से नाम देता हूँ आपके लिए एक त्रिबुज है A B C और दूसरा त्रिबुज है P Q C ये दोनों ही त्रिबुज समरूप होंगे भाई क्यों होंगे भाई देखो पूल 90 डिग्री पर खड़ा होगा और महिला भी सीध करें त्रिबुज है और यहां पर अगर याद हो कि अगर दो त्रिबुज समरूप होते हैं तो उनकी बुजाओं का जो अनुपात होता है वो बराबर होता है पिशली क्लास हमें बात करी है कि जो समरूप त्रिबुज होते हैं उनकी बुजाएं समानुपाती होती है इसलिए हम कहेंगे कि जो AB बट्टे PQ है याने कि उसकी बूचाई इसकी बूचाई जो होगी वो अब अगर मैंने यहां पर AB लिया है तो यहां पर पूरा BC लेना पड़े है आप यहां भी देख सकते हो ठीक है और अगर इसका PQ लिया है तो इसका QC लेना पड़े है यह चीज़ आप यहां पर नोडिस करो तो AB के साथ PQ आएगा और BC के साथ QC आएगा ठीक है वाल्यूस इसको सॉल्व कर लेते हैं जरा रंदी से और खत्म करते हैं तो 1.5 से 6 कटेगा चार बार तो 12 बराबर है एक्स प्लस 3 तो एक्स का मान यहां पर आगा 9 जो की आर्सर में नहीं लिखा हुआ है अच्छा यह जो भी है वो सही है कि नहीं है तो यह है यहां पर किसी एक ऑप्षिन तो आप सुझेंगे यहां पर 9 लिखा हुआ है और 9 ही हमारा प्रेक्टाइब से इच्छे का नहीं हमारा क्रेक्टाइब सब्सक्राइब करेंगे अगली क्लास में इसका आयतन कितना होगा जब हम बात करते हैं एक घन की तो कुछ इस तरह से पर लेते हैं अब जो यह कहा जा रहा है कि आसन फलक यानि याने की एड्सेंट फेसल्स तो यह कैसे कैसे हों जाने आप जिसी रूप में बैटे हो उसका पुना पकड़ बाट बाट डू कर लो आपके पीछे वाली दीवार तरह अइस से खरते हैं तो नाय वाली दीवार वाली दीवार और आपके उपर वाली दी याने की च्छत ये तीनों क्या हो जाएंगे ये तीनों हो जाएंगे आसन फलक याने की Addison Faces ठीक है अब देखो पहले ज़रा इसकी बात करते हैं तो ये L है और ये B है और ये H है तो उपर वाले फलक का जो area है वो क्या हो जाएगा LB हो जाएगा मैं इसे X माल लेता हूँ ठीक है इस वाले फलक का area क्या हो जाएगा अगर ये B है तो ये भी B हो जाएगा ठीक है तो ये हो गया B into मैं H इसे मैं Y माल लेता हूँ और पीछे वाला फलक है इसको मैंने यहां पर H दिया हुआ है ठीक है और ये L है उसका area हो जाएगा LH इसको मैं Z माल देता हूँ ठीक है तीनों फलक के area हो गए अब अगर मैं इन तीनों को गुणा कर दूँ तो क्या हो जाएगा तो होगा LB गुणा BH गुणा H L या फर ये कहा जाए L B और H का square ये क्या आ गया X Y Z अब LBH क्या होता है भई volume होता है तो volume का square क्या रहा है X Y Z आ रहा है तो volume की value क्या जाएगी under root X Y Z तो मेरा answer है B चीक है बस इसको इतना ही ध्यान रखना है और कुछ नहीं है इसके अंदर ये result आप याद भी कर सकते हो हमेशा के लिए ठीक है तो आज इसी सवाल पर जो है अपनी class को finish करते है खतम करते है ठीक है अब आपको next class जो है कल ही मिल जाएगी अभी तक हम इसकी दो classes कर चुके हैं नेक्स class में थर्ड सेट लेकर आएंगे और तक तक के लिए आप लोग पढ़ते रहिए खुष्ट करिए मज़े कीजिए पएंगे